हेलो डियर स्टूडेंट, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel English with GK में। जैसा कि हमने पिछली वीडियो में, है ना, फोर्थ पोएम के बारे में पढ़ा था, है ना, इंडियन वीवर्स एंड then, और ये फिफ्थ चैप्टर का है I vow to thee my country. तो I vow to thee my country, है ना, आई मीन्स मैं, ओ मतलब शपथ लेता हूँ, टू दी मतलब तुम्हारे लिए या तुम्हारे प्रति, my country मेरे देश, तो ऐ मेरे देश मैं तुम्हारे लिए शपथ लेता हूँ या सौगंध खाता हूँ, है ना। तो आइए इस पोएम के बारे में जान लेते हैं। तो इस कविता में, है ना, कवि ने अपने गहरे देश प्रेम को व्यक्त किया है। कवि अपने देश से सर्वाधिक प्रेम करता है, है ना, उसका प्रेम निस्वार्थ तथा सच्चा है। वह देश के लिए सब कुछ बलिदान करने को तैयार है। यह कविता पूरी तरह से, है ना, राष्ट्रीय भावना से भरी हुई है और हमें यह शिक्षा देती है कि हम भी सच्चा राष्ट्र भक्त बनने के लिए प्रेरित हों। इस पोएम को कंपोज्ड किया है Sir Cecil Spring Rice ने। सीधा टेक्स्ट पर आते हैं। I vow to thee my country, I vow to thee my country, है ना, ऐ मेरे देश मैं तुम्हारे लिए शपथ लेता हूँ, सौगंध खाता हूँ। ऑल अर्थली थिंग्स एबव, है ना, संसार की सारी वस्तुओं से बढ़कर, संसार की सारी वस्तुओं से बढ़कर। Entire and whole and perfect the service of my love. Entire, entire means पूर्ण, एंड होल मीन्स संपूर्ण, एंड परफेक्ट मतलब जिसमें कोई संदेह ना हो, जो पूर्ण, जो पूर्ण रूप से हो, है ना, जो पूरा हो। तो पूर्ण और संपूर्ण और जिस, और जिसमें कोई शक ना हो, the service of my love, the service of my love, ऐसी भावना से मैं तुम्हारी सेवा करना चाहता हूँ या करने के लिए तैयार हूँ। The love that ask no question, जो मेरा प्रेम है उसमें किसी भी प्रकार का कोई प्रश्न नहीं होगा, किसी भी प्रकार का कोई संदेह नहीं होगा, प्रश्न अर्थात संदेह नहीं होगा। जो मेरा प्रेम है उसमें किसी भी प्रकार का कोई संदेह या प्रश्नवाचक चिन्ह नहीं होगा। The love that stand the test, और जो मेरा प्रेम है वो किसी भी परीक्षा की कसौटी पर खरा उतरने के लिए तैयार है, अर्थात कोई भी परीक्षा हो, है ना, वो देने के लिए तैयार है।
नेक्स्ट स्टेंजा देखेंगे। That lays upon the altar the dearest and the best. That lays है ना, जो तैयार है, upon the altar, altar means बलिवेदी, बलिवेदी बलिदान वाला, है ना। तो बलिवेदी क्या है? बलिवेदी मतलब जहाँ पे बलिदान वगैरह दी जाती है। तो और ये अल्टर बलिवेदी, इसका मतलब होता है ईश्वर के प्रति, है ना, कुछ चढ़ाना, अर्पण करना। तो सबसे प्रिय चीज़ क्या है, है ना, प्राण सबसे प्रिय चीज़ है। तो यहाँ पे कवि कुछ इस तरह की ही बातें कर रहा है, है ना। That lays upon the altar the dearest and the best, है ना। वो कह रहा है कि जो सबसे, है ना, जो सबसे ज़्यादा मेरी प्रिय वस्तु है, अर्थात चाहे मेरे प्राण ही क्यों ना हो, ठीक है, मैं उससे भी आपकी सेवा करने के लिए तैयार हूँ। अर्थात वो अपने प्राणों की, है ना, आहुति देने के लिए तैयार है, मतलब सब कुछ देने के लिए वो तैयार है, अच्छी से अच्छी वस्तु देने के लिए तैयार है। The love that never falters, है ना, the love that never falters. और जो उसका प्रेम है कवि का, है ना, वो कभी लड़खड़ाता नहीं है। कवि बोल रहा है कि जो मेरा प्रेम है वो कभी लड़खड़ाता नहीं है। The love that pays the price, ठीक है, इस प्रेम के लिए चाहे वो किसी भी कीमत को चुकाने के लिए तैयार है, है ना। ऐसे प्रेम जो ये देश से कर रहा है, इस प्रेम के लिए वह कीमती से कीमती, है ना, वस्तु का मूल्य देने के लिए तैयार है। The love that makes undaunted the final sacrifice, है ना। अनडाउंटेड मीन्स निर्भीक, अनडाउंटेड मीन्स निर्भीक, है ना, निर्भीक मतलब कि जिसे डर ना हो, निर्भीक होकर। तो कह रहे हैं the love that makes undaunted the final sacrifice. Final sacrifice मतलब अंतिम बलिदान, फाइनल सेक्रीफाइस का मतलब अंतिम बलिदान। The love that makes undaunted the final sacrifice. अब कवि कह रहे हैं जो कवि है, है ना, वो ऐसी सब, है ना, प्रेम भावनाओं के साथ लेखक निर्भीक होकर अंतिम बलिदान देने के लिए तैयार है। जो कवि है, है ना, इन्हीं सब भावनाओं के साथ निर्भीक होकर वह अंतिम बलिदान देने के लिए, है ना, देश को अंतिम बलिदान देने के लिए तैयार है, अर्थात अपना सब कुछ न्यौछावर करने के लिए तैयार है। तो I hope यह वीडियो आपको पसंद आई होगी। चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए बेल आइकन ज़रूर हिट करें।
आपके लिए आज का एक क्वेश्चन बनता है, तो क्वेश्चन आप ध्यान से सुनेंगे। Whom does the poet love most dearly? Whom does the poet love most dearly? कवि सबसे अधिक किससे प्रेम करता है? कवि सबसे अधिक किससे प्रेम करता है? अर्थात कवि सबसे अधिक प्रेम किससे करता है? इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत एंड वंदे मातरम।